राम आएंगे तो यंगे ना सजाएंगे धीप चला के दीवाली हम मनाएंगे धीप चला के दीवाली हम मनाएंगे राम राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे सब के साथ हम गाना चाहते हैं हम याद करते हैं जो इस देशी नहीं दुनिया में जहां भी सनातनी लोग हैं वो भी और जो सनातनी नहीं थे सनातन को समझ गए हैं वो भी एक ही बात कह रहे हैं कि मेरी जो बड़ी के भाग अब खुल जाएंगे राम आएंगे मेरी के भाग आज खुल जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे आएंगे राम आएंगे सारे सारे दुनिया के भाग अब जाग जाएंगे राम आएंगे सारे दुनिया के भाग अब जाग जाएंगे राम आएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे राम आएंगे तो यंग ना सजाएंगे दीप जला के दीवाली हम मनाएंगे राम खाएंगे तो हाथों से खिलाएंगे मेरे जन्मों मेरे जन्मों के पाप सारे धुल जाएंगे राम खाएंगे मेरे जन्मों के पाप सारे धुल जाएंगे राम खाएंगे गुरू रूप में राम मेरे आएंगे माता पिता रूप में भी राम आएंगे ये भूलना नहीं है ये याद रखिएगा कि राम इश्वर भी है राम मानों भी है राम स्रिष्टी भी है राम स्रष्टा भी है राम द्रिष्टी भी है राम द्रष्टा भी है राम के जीवन से कुछ चुरा लीजिए और थोड़ी थोड़ी मर्यादा को और बढ़ा लीजिए गुरु रूप मेराम मेरे आएंगे माता रूप मेराम मेरे आएंगे मेरे जन्मों के साथ सब जाक जाएंगे राम आएंगे यह जो शब्द है साद यह अपनी स्रद्धा लगी होते है भोश्पूरी में हमनी कह रहें साद के साद लागल बटे बहुत साल से साद लागल है कि राम जी आई है राम जी के मंदिर बनी अजुध्या जी में अब तो अजुध्या जी सीदे एरपोर्ट बन गई और एरपोर्ट के नाम रखाईल महरसी बालमी की अजुध्या था बालमी की जी ने राम को उतारा है तुलसी दास जी के लेकनी में सारा है हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे हम गुरु भगतों के भाग जाग जाएंगे राम आएंगे एक बार दोनों हाँ उठाईएगा सबके हाँ उठने से सबके तालियां बज़े और सब लोग मिलके गाएंगे मेरी जोपड़ी के बाद